नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का वही चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में। फ्रेंड्स, pregnancy me khajur khana chahiye या नहीं, इस टॉपिक पर यह वीडियो का सेकेंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट का वीडियो लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे भी आप जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, pregnancy me khajur खाना फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह? तो फ्रेंड्स, pregnancy में औरतें खजूर खा सकती हैं और ये फ़ायदेमंद भी होता है और पूर्ण रूप से सुरक्षित भी होता है। किस महीने में खजूर नहीं खाना चाहिए? तो सही जवाब है शुरू के तीन महीने में खजूर नहीं खाना चाहिए। ऐसा एहतियातन किया जाता है क्योंकि खजूर की तासीर गर्म होती है, जो अर्ली pregnancy में मुसीबत का सबब बन सकता है। वैसे pregnancy में कोई भी ऐसी चीज़ का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए जो शरीर में जाने के बाद ज़्यादा हीट जनरेट करे। खजूर भी शरीर में हीट जनरेट करता है, अर्थात गर्मी पैदा करता है। pregnancy me khajur कब खाना चाहिए और कितना? तो सही जवाब है pregnancy me khajur शुरू के तीन महीने छोड़कर खा सकती हैं। pregnancy me khajur कैसे खाना चाहिए और कितना? तो सही जवाब है खजूर को रात को पानी में भिगो देना है, सुबह चबाकर खा सकती हैं। पानी में भिगोने से खजूर की गर्म तासीर भी लगभग खत्म हो जाती है। वैसे आप खजूर को दूध में पकाकर भी ले सकती हैं। pregnancy me khajur कितनी मात्रा में लेना चाहिए? तो सही जवाब है दो खजूर से लेकर छः खजूर तक आप रोज़ सेवन कर सकती हैं। तीन महीने के बाद से लेना है तो दो खजूर रोज़ ले सकती हैं और छठवें सातवें महीने से पाँच से छः खजूर तक ले सकती हैं। खजूर को कुछ इस्लामिक विद्वानों ने कुरान में छंदों की व्याख्या की है कि बच्चे के जन्म के लिए खाने के लिए खजूर सबसे अच्छे खाद्य पदार्थ हैं। 2017 में journal of obstetrics and gynaecology में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार खजूर खाने से नॉर्मल डिलीवरी की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि यह देखा गया कि जिन्हें आठवें महीने से डेली छः खजूर खाने के लिए दिए गए थे उन्हें ऑक्सीटोसिन की आवश्यकता कम थी और उनमें ज़्यादातर लोगों की नॉर्मल डिलीवरी हुई। वैज्ञानिकों का मानना है कि फलों का गर्भाशय पर ऑक्सीटोसिन जैसा प्रभाव हो सकता है, जो इसे डिलीवरी के समय संकुचन के लिए तैयार करता है। लेकिन यह अभी भी पूर्ण रूप से स्पष्ट नहीं हुआ है कि खजूर खाने से नॉर्मल डिलीवरी होने में मदद क्यों मिलती है। कुल मिलाकर देखा जाए तो खजूर को pregnancy के लास्ट के कुछ महीने में तो अनिवार्य रूप से खाना ही चाहिए, लेकिन ध्यान दें खजूर पर चमक के लिए वैक्स कोटिंग की जाती है जो केमिकल होता है। हालांकि वैक्स कोटिंग नेचुरल वैक्स से हो तो ठीक है, पर आज सब कुछ केमिकल से हो रहा है। इसी वैक्स कोटिंग का इस्तेमाल सेव पर भी किया जाता है जो कि हानिकारक है। वैसे वैक्स कोटिंग का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि सड़न ना हो, लेकिन अगर नेचुरल वैक्स से किया जाए तो गवर्नमेंट की तरफ से नेचुरल वैक्स की ही अनुमति है। लास्ट में आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.